Hello everyone, how are you all? Welcome to ecoso. आज के लेक्चर में हम लोग स्टडी करने वाले हैं नेक्स्ट टॉपिक opportunity cost. बहुत ही इम्पॉर्टेंट है अलग अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए और इकोनॉमिक्स के एक बेसिक कंसेप्ट है जो हम लोग फर्स्ट ईयर में स्टडी करते हैं। तो opportunity cost क्या होती है समझने के लिए एक एग्जाम्पल देखते हैं। सपोज़ आपके पास फाइव हंड्रेड रुपीज़ है, तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ में आप क्या क्या परचेज़ कर सकते हो सोचो ज़रा। एक तो आप एक मोबाइल में अच्छा सा रिचार्ज डाल सकते हो, एक डेटा पैक डाल सकते हो, या फिर फ्रेंड्स के साथ कोई पार्टी कर सकते हो। आपके पास और एक ऑप्शन है, आप मूवी देख सकते हो या फिर कहीं घूमने जा सकते हो फाइव हंड्रेड रुपीज़ में। तो इन सब में से आपने प्रेफरेंस दिया कि आपने सोचा अरे फाइव हंड्रेड रुपीज़ है तो सबसे बेस्ट क्या है कि मैं अच्छे से एक मूवी देख के आता हूँ, रिलैक्स हो जाएगा माइंड। आपका जो फर्स्ट अल्टरनेटिव है, फर्स्ट ऑप्शन क्या है, मूवी देखना। पर अगर मूवी अच्छा है ही नहीं कहीं पे लगा तो फिर आप सेकेंड ऑप्शन के बारे में सोचोगे, राइट। तो सेकेंड ऑप्शन है फ्रेंड्स के साथ अच्छी सी पार्टी करना। Then third option आपने सपोज डिसाइड किया कि कहीं पे तो घूमने जाना है, और लास्ट ऑप्शन आपका है कि मोबाइल में रिचार्ज डालना है। तो ये हो गया आपके चार ऑप्शंस जो आपने चार एक एक प्रॉपर ऑर्डर में आप लोग ने लगा लिए। I just write it down. तो ये है आपके चार ऑप्शंस एक अच्छे से ऑर्डर में जिसमें आपने अपना प्रेफरेंस बताया है, और वो फर्स्ट प्रेफरेंस है आपका मूवी। तो अगर आपने डिसाइड किया कि आपके जो फाइव हंड्रेड रुपीज़ है वो मूवी पे स्पेंड करते हैं, यानी कि उसके बाद का जो नेक्स्ट बेस्ट अल्टरनेटिव है पार्टी विथ फ्रेंड्स, वो आप नहीं कर सकते क्योंकि आपके पास पाँच सौ ही रुपये है और वो आपने ऑलरेडी मूवी पे स्पेंड करना डिसाइड किया है। इसका मतलब आपने जो नेक्स्ट बेस्ट अल्टरनेटिव है वो फॉरगो किया है और आपने डिसाइड किया मूवी देखना, और ये जो नेक्स्ट बेस्ट अल्टरनेटिव आपने फॉरगो किया है उसे ही इकोनॉमिक्स में कहते हैं opportunity cost. तो हम लोग अभी डेफिनेशन देखते हैं। Opportunity cost. The opportunity cost of a chosen activity or commodity is the value of next best alternative which is foregone. मतलब जो next best alternative हमारे पास available है but हम लोग first alternative choose करते हैं और इसीलिए next वाला हम लोग forgo करते हैं, sacrifice करते हैं। तो इसीलिए जो sacrifice किया है उसकी cost को हम opportunity cost कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, किसी एक फार्मर के पास one acre of land available है, one acre of land जिसमें वो क्या कर सकता है, वन एकड़ में सपोज उसने वीट तो प्रोड्यूस किया तो उसको प्रॉफिट होगा टू थाउजेंड रुपीज़ का, और उसी वन एकड़ में अगर उसने राइस कल्टीवेट किया तो उसे प्रॉफिट होने वाला है अठारह सौ रुपये का। देखो, W wheat two thousand rupees, R for rice, he will be getting eighteen hundred rupees. So obviously वो क्या करेगा, उसका बेस्ट ऑप्शन है टू कल्टीवेट वीट, क्योंकि उसे प्रॉफिट ज़्यादा मिलने वाला है। But when he selected his land to cultivate wheat, उसे राइस प्रोडक्शन से जो एटीन हंड्रेड रुपीज़ मिल सकते थे वो उसे फॉरगो कर रहा है। और ये जो एटीन हंड्रेड रुपीज़ है जो उसने फॉरगो की है वाइल प्रोड्यूसिंग वीट, उसे हम लोग कहते हैं opportunity cost. हमेशा याद रखना, हम लोग हमेशा बेस्ट ऑप्शन है वो चूज़ करते हैं और उसके बाद वाला जो ऑप्शन होता है वो हम लोग पहले फॉरगो करते हैं। और इसीलिए जो बाद वाला सेकंड ऑप्शन है जो हम लोग फॉरगो करते हैं उसकी जो भी कॉस्ट है उसे हम लोग कहते हैं opportunity cost. Sometimes we can measure it in terms of money. जैसे कि यहाँ पे हम लोग ने मनी टर्म में मेजर किया है कि प्रॉफिट कौन से प्रोडक्शन में कितना होगा, but not every time. Sometimes we can not measure it in money terms. जैसे कि आपके पास एक मॉर्निंग का वन आवर है, आप रोज़ सुबह छः बजे उठते हो, तो छः बजे उठने के बाद आपके पास क्या क्या ऑप्शन से देखते हैं। एक तो सबसे पहला ऑप्शन आपके पास ये हो सकता है कि उठना ही नहीं है, मस्त एक घंटा सोना है, आराम से उठना है, ओके। दूसरा ऑप्शन आपके पास है कि मॉर्निंग में जल्दी उठो, कुछ मेडिटेशन और योगा करो। तीसरा ऑप्शन एक अच्छा सा वॉक पे जाके आओ। फोर्थ ऑप्शन आपके पास है कि कुछ तो स्टडी करो कि मॉर्निंग में अच्छा स्टडी होता है। तो ये चार ऑप्शंस आपके पास है, आपने उसमें से फर्स्ट ऑप्शन सिलेक्ट किया, मस्त आपने चादर ओढ़ ली और आप सो लिए, राइट। तो वो ऑप्शन जब आपने सिलेक्ट किया तो उसके बाद वाला सेकंड ऑप्शन था आपके पास योगा एंड मेडिटेशन, जो आपने फॉरगो किया है। इसका मतलब योगा एंड मेडिटेशन से आपको जो कोई बेनिफिट मिलने वाला था, देखो बेनिफिट मनी टर्म में नहीं मिलने वाला था, बट बेनिफिट मिलने वाला था जो आपने फॉरगो किया क्योंकि आप वो टाइम में सोने का डिसाइड करते हो। तो वो जो टाइम आपने वेस्ट किया या फिर योगा नहीं किया, तो वो जो कॉस्ट है उसे भी हम लोग opportunity cost कहते हैं, जो कि हम मनी टर्म में मेजर नहीं कर सकते। और इकोनॉमिक्स के अगर ये कंसेप्ट हम देखते हैं तो ये हमारी डेली लाइफ की हर एक चीज़ में एप्लीकेबल होती है। क्यों? क्योंकि रिसोर्सेज स्केर्स है एंड उनके अल्टरनेटिव यूजेस है। जैसे टाइम रिसोर्स आपके पास क्या है, लिमिटेड है, दिन में सबको चौबीस घंटे ही मिलते हैं, लिमिटेड टाइम है, तो आपको क्या करना है, वो टाइम आप लोग अलग अलग चीज़ के लिए यूज़ कर सकते हो, opportunity cost है। सेम वे लैंड है, लिमिटेड है, उसके पास बहुत ज़्यादा लैंड नहीं कि सारे प्रोडक्शन वो ले सके, लिमिटेड है, तो उसे क्या करना है, अलग अलग ऑप्शन से वो राइस कल्टीवेट कर सकता है, वीट कल्टीवेट कर सकता है, बाकी बहुत सारे प्रोडक्शन कल्टीवेट कर सकता है।
तो अल्टरनेटिव ऑप्शन है, इसीलिए opportunity cost है। आपके पेरेंट्स का मंथली इनकम लिमिटेड है क्योंकि उनको वो वाइजली स्पेंड करना है। मंथली इनकम है, अल्टरनेटिव यूजेस है क्योंकि मनी है, राइट। तो वो डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा अमाउंट कहाँ पे कब स्पेंड करना है। Opportunity cost. अगर आपने पेरेंट्स ने किसी मंथ में डिसाइड किया कि चलो बच्चे को कोई एक क्लास एक्स्ट्रा लगाते हैं, और उन्होंने क्या किया, अपने बच्चे को एक क्लास एक्स्ट्रा लगाने के लिए घर में उनको कुछ बर्थडे पार्टी करनी थी या फिर सबके लिए कपड़े परचेस करने थे, वो फॉरगो किया, वो अमाउंट सेव करके बच्चे के ट्यूशन्स पे स्पेंड किया। इसका मतलब क्या है, उनके पास और एक ऑप्शन था कि एक तो घर में कुछ पार्टी करे या फिर कपड़े सबके लिए खरीदे, पर उन्होंने वो फॉरगो करके बेस्ट ऑप्शन कि आपको ट्यूशन के लिए वो पैसे दे दिए। इसका मतलब आपके ट्यूशन के लिए जो पैसे स्पेंड किए हैं उसका opportunity cost है foregoing of the shopping by your parents. I hope आपको ये कंसेप्ट अच्छे से समझी होगी। नेक्स्ट देखते हैं इसमें, when it is difficult to measure it in money terms its imputed value is taken. जैसे कि कोई प्रोड्यूसर है, प्रोड्यूसर मतलब क्या, इंसान ही है, उसने कुछ एजुकेशन लिया है, उसने कुछ करियर के सपने देखे होंगे, तो एक तो वो क्या कर सकता है, एक तो खुद की फर्म स्टार्ट कर सकता है या फिर वो बाहर कहीं पे जॉब भी कर सकता है। पर उसके लिए उसे लगा कि बेस्ट ऑप्शन क्या है, खुद की फर्म स्टार्ट करना, जहाँ पे ज़्यादा प्रॉफिट हो सकता है, खुद अपने मर्ज़ी के मालिक हो सकते हैं, किसी के अंडर काम करने की ज़रूरत नहीं है। इसीलिए उसने सिलेक्ट किया फर्स्ट ऑप्शन, खुद की फर्म स्टार्ट करना। बट ऐसे वक्त उसने क्या किया है, मार्केट में जॉब करके उसे जो भी इनकम मिलने वाला था वो उसने फॉरगो किया है, राइट। तो ये उसका opportunity cost है। बट ये एग्जैक्टली फाइंड आउट करना मुश्किल है क्योंकि उसने अपना एजुकेशन कंप्लीट होने के बाद इमीडिएटली फर्म स्टार्ट की। तो ऐसे वक्त it is very difficult to find out the opportunity cost और इसीलिए उसकी इम्प्यूटेड वैल्यू ली जाती है, यानी कि कोई रिप्रेजेंटेटिव वैल्यू ली जाती है। अगर उसका एम बी ए, उसका जो भी एजुकेशन है, एम बी ए किया है और कुछ एजुकेशन उसने लिया है, तो वही एजुकेशन लेने वाले पर्सन को मार्केट में कितनी सैलरी मिलती है, उसके बेसिस पे ये पर्सन का और ये बिजनेसमैन का हम लोग opportunity cost find out कर सकते हैं। तो इसे हम लोग कहते हैं इम्प्यूटेड वैल्यू या फिर opportunity cost या फिर रिप्रेजेंटेटिव वैल्यू। कोई फार्मर है जो सिर्फ खुद के फार्म में काम करता है और उसने खुद के फार्म में अब तक काम किया है, तो उसका opportunity cost कैसे फाइंड आउट करेंगे, क्योंकि उसने कभी भी किसी और पर्सन के फार्म में काम किया ही नहीं है। ऐसे वक्त एक वन डे के लिए एक फार्मर को और एक लेबरर को फार्म में कितना सैलरी मिलता है, कितना अमाउंट मिलता है, उसके बेसिस पे हम लोग इस फार्मर की भी opportunity cost find out कर सकते हैं। For example per day farmers को मिल रहे हैं फाइव हंड्रेड रुपीज़, तो ये फार्मर ने भले बाहर काम नहीं किया है इसीलिए उसको फाइव हंड्रेड रुपीज़ का इनकम वन डे के लिए फॉरगो करना पड़ा, तो उसकी opportunity cost आएगी फाइव हंड्रेड रुपीज़। ऐसे बहुत सारे चॉइसेस हर दिन हम लोग बनाते हैं। जैसे कि होटल में जाते हैं तो क्या खाना है, वड़ा पाव खाना है या समोसा खाना है। वड़ा पाव खाया तो opportunity cost समोसा, समोसा खाया तो opportunity cost vada pav. Means ऐसे एन नंबर ऑफ एग्जाम्पल्स हमारी डेली लाइफ में हम लोग opportunity cost के देख सकते हैं। सो, अगर आप इकोनॉमिक्स में इंटरेस्ट लेते हो या फिर नहीं इंटरेस्ट है तो हमेशा एक कंसेप्ट ना आजू बाजू में अप्लाई करने के लिए ट्राई करूँ, तभी आपको समझेगी कि ये कितने यूजफुल है और कितने हम लोग चॉइसेस बनाते हैं। आपकी मम्मी भी अगर सब्जी लेने के लिए जाती है तो चार बार वो देखती है कौन सी सब्जी की प्राइस क्या है, अकॉर्डिंगली वो डिसीजन लेती है कौन सी सब्जी परचेस करनी है। एक परचेस की तो दूसरी का परचेस फॉरगो किया, opportunity cost. I hope आपको आज की कंसेप्ट अच्छे से समझी होगी। अगर आपको इस कंसेप्ट से रिलेटेड कुछ भी डाउट्स है then please write us into the comment section. आपको हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं और आपने ecoso को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है then please subscribe to ecoso. Thank you and take care.